जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। स्वागत करते हैं एक बार फिर से आज के मुख्य समाचार। देश, राज्य, आपके शहर, आपके गांव से निकल कर आने वाली संपूर्ण देश की तमाम बड़ी खबरें, 10 बड़ी अपडेट्स जानने वाले हैं सिर्फ 10 मिनट में। जी हां दोस्तों, हर एक खबर आपके काम की एवं फायदे की रहेगी। गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को इसीलिए जरूर ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर भी अवश्य ही कर दीजिएगा। तो दरअसल आज की सबसे पहली बड़ी खबर, जी हाँ दोस्तों, स्कूलों को फिर बंद करने का आदेश। कोरोना संक्रमण के बीच प्रशासन ने इस वजह से लिया बड़ा फैसला। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आई है, देश में कोरोना महामारी तेजी से बढ़ रही है, जिसे देखते हुए अभी-अभी एक बड़ा ऐलान हो चुका है। कोरोना संक्रमण की रफ्तार तेज हो चुकी है, इसी बीच लागू होंगी फिर से पाबंदियां। दफ्तरों व स्कूलों को लेकर नए कड़े निर्देश जारी किए गए हैं। तो आखिरकार कहां-कहां स्कूल कॉलेज बंद होने को लेकर प्रशासन ने यहां पर बड़ा आदेश जारी किया है। कहां पर कोरोना की रफ्तार तेज हुई है, पूरी जानकारी तीन ऐसे बड़े राज्य हैं जहां से निकल कर आ रही है, जरूर जान लीजिएगा अंतिम तक। साथ ही अगली बड़ी खबर, आपको भी लेना है पाँच सौ रुपये में रसोई गैस सिलेंडर, तो पूरी करनी होगी ये शर्तें, घर बैठे मिलेगी सुविधा। महज पाँच सौ रुपये में रसोई गैस सिलेंडर आपको सरकार की तरफ से दिया जा रहा है। तो आखिरकार कौन सी शर्तें पूरी करनी होंगी, इसकी भी जानकारी देंगे। और वहीं अभी-अभी देश के इस बड़े राज्य में हुआ भयंकर घटना सुनते ही चौंक जाएंगे आप। भाइयों और बहनों, इस समय की बड़ी खबर आ रही है। बता दी जाए कि एक बड़ा हादसा देखने को मिला है, देशवासियों के लिए बड़ी खबर आई है। अभी आपको इस वीडियो में बताएंगे आखिरकार क्या ऐसी बड़ी घटना हो चुकी है। देश के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की तरफ से भी इस घटना पर खेद जताया गया है। और वहीं अगली बड़ी खबर, किसानों के खाते में आएगी फिर से चौदहवीं किस्त, इस दिन सरकार डालेगी पैसा। दोस्तों, चौदहवीं किस्त की तारीख सरकार ने जारी कर दी है। तो किस दिन आपके खाते में सरकार चौदहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये भेजने की तैयारी कर रही है, अभी आपको बताएंगे पूरी खबर। साथ ही कुछ फर्जी किसानों की लिस्ट भी जारी हुई है, जिसकी जानकारी भी देंगे, जान लीजिएगा कहीं आप भी तो इसमें शामिल नहीं हैं। वहीं अगली बड़ी खबर, शराब पीने वालों के लिए बड़ी खुशखबरी। इस राज्य में औंधे मुंह गिरे शराब के दाम, सभी ब्रांड की शराब हो चुकी है सस्ती। भाई और बहनों, आपके लिए जानकारी आई है आखिरकार शराब की कीमतों में कितने रुपए तक की गिरावट हुई है और कहां पर हुई है, इस वीडियो में बताएंगे। वहीं अरहर और उड़द दाल की बढ़ती कीमतों पर लगी लगाम, सरकार ने उठाया है यह सख्त कदम। जी हां, अरहर उड़द के अलावा कई अन्य दालें हैं जो कि सरकार सस्ती करने वाली है, एक बड़ा कदम उठाया है। आखिरकार कब तक सस्ती होंगी, सरकार ने ऐसा कौन सा कदम उठाया है, आप ही बताएंगे। इसके अलावा अतीक अहमद पर आई बड़ी खबर, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का बड़ा ऐलान, चुन चुनकर माफियाओं का होगा सफाया, नए 25 गैंगस्टर्स की सरकार ने जारी की है लिस्ट। जी हां दोस्तों, अतीक अहमद और उसकी भाई की हत्या के बाद एक यहां पर और लिस्ट सरकार ने जारी की है, जिसमें बड़े बड़े माफियाओं के नाम भी जारी किए गए हैं। तो आखिरकार कौन सी यह लिस्ट है, इस वीडियो में देंगे। इस समय की बड़ी खबर आ रही है, अभी बताएंगे पूरी खबर। इसके अलावा नेक्स्ट बड़ी अपडेट, पीएम किसान योजना में फर्जीवाड़े कर रहे किसानों पर बड़ी खबर, 6000 अपात्र किसानों की जारी हुई लिस्ट, अब होगी वसूली। आखिरकार कौन से यह 6000 किसान है, इसकी भी जानकारी देंगे। साथ ही मौसम विभाग की तरफ से बड़ी खबर, इन चार राज्यों में जारी हुआ ऑरेंज अलर्ट, पड़ने वाली है गर्मी, लू की भी जारी हुई भविष्यवाणी। जी हां, मौसम विभाग की तरफ से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। मौसम विभाग ने कुछ ऐसे राज्य हैं जहां पर भयंकर गर्मी के साथ लू चलने की आशंका जताई है, तो वहीं कुछ ऐसे राज्य हैं जहां पर बारिश की भी जानकारी दी है। कौन कौन से राज्य में यहाँ पर बारिश होने वाली है, कहाँ पर भीषण गर्मी आने वाले दिनों में पड़ने वाली है, चेतावनी दी गई है। इस वीडियो में देंगे पूरी खबर। साथ ही अगली बड़ी खबर, सोलर रूफ टॉप योजना के तहत सरकार का बड़ा ऐलान, अब आपके घरों पर महज पाँच सौ रुपये में लगेगा सोलर पैनल, तुरंत करवा लीजिए यहाँ आवेदन। आप भी अगर बिजली का मुफ्त में फ़ायदा लेना चाहते हैं तो बता दी जाए, मोदी सरकार की तरफ से सोलर रूफ टॉप योजना के तहत महज पाँच सौ रुपये में आपको आवेदन करने का मौका दिया जा रहा है, जिसके तहत आप भी अपने घरों की छतों पर सोलर पैनल लगवा सकते हैं और फ्री बिजली ले सकते हैं। तो कैसे इस योजना का लाभ लेना है, कहाँ आवेदन करवाना होगा, इसकी जानकारी देंगे। साथ ही दो हज़ार रुपये और पाँच सौ रुपये के नोट पर बड़ी खबर, धड़ल्ले से बाजार में आ रहे हैं दो हज़ार पाँच सौ के नकली नोट, जाने क्या है पहचान करने का तरीका। आपके पास अगर दो हज़ार पाँच सौ रुपये का नोट है तो इस वक्त की बड़ी खबर आई है इन दोनों ही नोटों को लेकर, तो पूरी खबर जरूर जान लीजिएगा, कहीं आपके पास तो नकली नोट नहीं है, पहचानने का तरीका अभी बताएंगे। तो इस वक्त की चलिए हर एक खबर विस्तार से जानते हैं। उससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, लाल बटन दबाकर वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाल बटन दबाकर चैनल सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए, वीडियो लाइक करके शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। तो दरअसल वाहन चलाने वालों के लिए बड़ी खबर आ रही है, इन गाड़ी के मालिक हो जाएं सावधान, दस हज़ार के जुर्माने के साथ तीन महीने की होगी जेल, लाइसेंस भी होगा रद्द। भाई और बहनों, परिवहन विभाग की तरफ से एक बड़ा नियम लागू किया गया है। आपको बता दें, दिल्ली, ग्रेटर नोएडा, नोएडा, गुड़गांव और गाजियाबाद के अलावा उत्तर प्रदेश के कई ऐसे ज़िले हैं जहां पर परिवहन विभाग के मुताबिक आपकी गाड़ी का अब अगर पीयूसी सर्टिफिकेट नहीं होता है तो अब भारी चालान आपका काटा जाएगा, दस हज़ार का जुर्माना हो सकता है, साथ ही तीन महीने की जेल और लाइसेंस भी रद्द कर दिया जाएगा। खासकर आपको बता दिया जाए कि नोएडा, ग्रेटर नोएडा, दिल्ली, गुड़गांव और गाज़ियाबाद में यह नियम कड़ाई से लागू किया जा रहा है, क्योंकि जिन वाहनों का पीयूसी सर्टिफिकेट नहीं होता है वो यहाँ पर कहीं ना कहीं पॉल्यूशन ज़्यादा करते हैं, प्रदूषण करते हैं, जिसकी वजह से ये खास नियम लागू किया गया है, तो सतर्क रहें। और अगली बड़ी अपडेट, मोदी सरकार का बड़ा कदम, अरहर और उड़द की दालों में जल्द होगी कमी, जाने कितने रुपए तक घटेंगे दाम। जी हाँ दोस्तों, खुदरा बाजार से बड़ी खबर आ रही है। केंद्र सरकार की तरफ से एक बड़ा फैसला लिया गया है। अरहर की दाल आपकी जो अभी एक सौ तीस रुपये प्रति किलो पहुंच गई है, वहीं उड़द की दाल एक सौ बीस से एक सौ तीस रुपये प्रति किलो मिल रही है, जिसके दामों को कम करने के लिए सरकार ने अभी-अभी एक बड़ा कदम उठाया है। जी हाँ, मोदी सरकार की तरफ से कहा जा रहा है कि देश में जो यहाँ पर किसानों के द्वारा अरहर और उड़द की दालें, अन्य दालें हैं जो यहाँ पर उगाई जाती हैं, उनका प्रोडक्शन जो होता है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर आपको बता दिया जाए कि जो बाहर देशों से आने वाली दालें हैं उनकी कमी के चलते यहाँ पर देश में इन दालों की कीमतों में काफ़ी ज़्यादा बढ़ोतरी हो रही है, जिसको चलते मोदी सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। सरकार का कहना है कि अब आयातित दालें होती हैं उन पर जो कर लगता है, टैक्स लगता है, उसे अब सरकार कम करेगी, ताकि यहाँ पर इन दालों की कीमतों को कम किया जा सके और जो आयातित दालें होती हैं बाहर से आती हैं उनकी कीमतों को कंट्रोल में किया जा सके। तो ये बड़ा फैसला सरकार जल्द ही लेने वाली है। वहीं स्कूलों को फिर बंद करने का आदेश कोरोना संक्रमण के बीच प्रशासन ने इस वजह से लिया है बड़ा फैसला। भाई और बहनों, इस समय की बड़ी खबर आ रही है। दरअसल आपको बता दिया जाए, देश में कोरोना महामारी जहां एक तरफ रफ्तार पकड़ती जा रही है, तो वहीं दूसरी ओर देश में भीषण गर्मी के चलते भी लोगों का जीना मुहाल हो चुका है। जी हां, आपको बता दी जाए कि दिल्ली में कोरोना की रफ्तार तेज हो चुकी है। यहाँ के प्रशासन की तरफ से जिले के जितने भी स्कूल हैं सभी को चेतावनी दी गई है। साथ ही इधर पश्चिम बंगाल में बढ़ रही गर्मी के चलते स्कूलों को 24 अप्रैल तक के लिए बंद कर दिया गया है। वहीं आपको बता दी जाए कि सभी स्टूडेंट्स को मास्क पहनना भी अनिवार्य कर दिया गया है। साथ ही भीड़ भाड़ इलाकों में जाने के लिए नए नियम भी फिर से लागू किए गए हैं और इकट्ठा भीड़ नहीं करने के भी निर्देश जारी हुए हैं। तो नए दिशा निर्देश उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बंगाल, दिल्ली, ग्रेटर नोएडा, इन सभी यहाँ पर जिलों में और राज्यों में जारी हुए हैं। सतर्क हो जाएं, गर्मी भी बढ़ रही है तो इसके चलते स्कूलों बंद किया गया है और कोरोना भी इसी बीच रफ्तार पकड़ रहा है। साथ ही नेक्स्ट बड़ी खबर, मौसम विभाग की तरफ से बड़ी अपडेट, चिलचिलाती हुई पड़ने वाली है अभी और गर्मी। इन तीन राज्यों में जारी हुआ है ऑरेंज अलर्ट। भाई और बहनों, मौसम विभाग की तरफ से बिहार, उत्तर प्रदेश समेत नौ ऐसे राज्य खासकर हैं जिनके लिस्ट जारी की गई है जहां हीट वेव आने वाली है। आईएमडी की तरफ से यहां पर ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। साथ ही आपको बता दी जाए कि तीन राज्य पश्चिम बंगाल, बिहार और आंध्र प्रदेश में खतरनाक रूप से उच्च तापमान यहाँ पर रहने वाला है, जिसके चलते ऑरेंज अलर्ट इन तीन राज्यों में खास कर जारी हुआ है। वहीं आपको बता दी जाए कि दिल्ली में लू चलने की चेतावनी, बिहार में तीन दिन आने वाले काफ़ी भारी रहने वाले हैं। साथ ही साथ मौसम विभाग की तरफ से एक चेतावनी ये भी दी गई है कि डिहाइड्रेशन से जरूर बचें, पानी की कमी शरीर में ना होने दें। इसके अलावा अगली बड़ी अपडेट, पीएम किसान योजना पर बड़ी खबर, सरकार ने जारी की चौदहवीं किस्त की तारीख, इस दिन खाते में आएगा पैसा। भाई और बहनों, पीएम किसान सम्मान निधि योजना पर बड़ी खबर आ रही है इस समय की। मोदी सरकार, केंद्र सरकार की ओर से पीएम किसान की चौदहवीं किस्त को लेकर तारीख का निर्धारण कर दिया गया है, जिसमें खबर आ रही है कि अप्रैल के अंतिम सप्ताह से लेकर अगले महीने के बीच में चौदहवीं किस्त ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। साथ ही छः हज़ार ऐसे अपात्र किसानों की नई लिस्ट भी जारी हुई है, जिसमें फर्जी वाड़ा करते हुए छः हज़ार किसान पाए गए हैं, जिनके ऊपर अब कार्रवाई होगी और इनकी लिस्ट से नाम भी सरकार हटाने वाली है। वहीं नेक्स्ट अपडेट, शराब पीने वालों के लिए खुशखबरी, इस राज्य में सस्ती हो चुकी है शराब। जी हाँ दोस्तों, शराब की कीमतों में बड़ी गिरावट देखी जा रही है। आपको बता दिया जाए कि उत्तर प्रदेश में नई आबकारी नीति लागू होने के बाद आबकारी आयुक्त की तरफ से बताया गया है कि जो शराब की कीमतें हैं उसमें अस्सी रुपये से लेकर साढ़े तीन सौ रुपये तक की कमी की गई है। बियर के दामों में बहुत ज़्यादा कोई बदलाव नहीं हुआ है, लेकिन Kingfisher can strong beer एक सौ तीस रुपये की जो पहले थी अब उसमें पाँच रुपये की कटौती की गई है, एक सौ पच्चीस हो गए हैं दाम। साथ ही साथ ब्रांडेड शराब की बोतलों में साठ से सत्तर रुपये तक की कमी हुई है। इसके अलावा रॉयल स्टैग की कीमतों में सौ रुपये तक की कमी देखी गई है।